हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम HPSSC द्वारा पूछे गए प्रीवियस ईयर में जो हिमाचल से रिलेटेड क्वेश्चन है उनको हम रिवाइज करेंगे। क्वेश्चन 121 है, अटल बिहारी वाजपेयी पर्वतारोहण और संबंध खेल संस्थान हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? कुफरी, मनाली, रिकांगपिओ या फिर काजा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, मनाली में है ये Atal Bihari Vajpayee institute of mountaineering and allied sports. अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2004 में प्रथम river rafting India cup Sutlej नदी पर किस स्थान पर संपन्न हुआ? डलहौजी, कांगड़ा, तत्तापानी या फिर रामपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, तत्तापानी में हुआ था ये। और तत्तापानी किस जिले में आता है? वो मंडी में आता है। First ever river rafting cup कहाँ पे हुआ था ये? तत्तापानी में। अगला प्रश्न है, कौन लोकप्रिय रूप से ग्रेट खली के नाम से जाना जाता है? दिलीप सिंह राणा, कुलदीप सिंह राणा, महेंद्र सिंह राणा या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, दिलीप सिंह राणा को जाना जाता है ग्रेट खली के नाम से। और ये किस जिले से संबंध रखते हैं? वो सिरमौर से संबंध रखते हैं। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में परमवीर चक्र प्राप्त करने वाले प्रथम कौन थे? Captain Vikram Batra, honorary captain Bhandari Ram, जमादार लाला राम या फिर मेजर सोमनाथ शर्मा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, मेजर सोमनाथ शर्मा थे जिन्हें कि परमवीर चक्र प्राप्त किया था सबसे पहले। किन्होंने? मेजर सोमनाथ शर्मा। अगला प्रश्न है, शशूर मठ हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? काजा, कल्पा, केलोंग या फिर भरमौर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, केलोंग में स्थित है ये शशूर मठ। अगला प्रश्न है, चरेवाल उत्सव हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? शिमला, ऊना, मंडी या फिर चंबा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, चंबा में मनाया जाता है चरेवाल उत्सव। अगला प्रश्न है, नलवाड़ मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? सुंदरनगर, सुजानपुर, निरमंड या फिर कैथगढ़। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सुंदरनगर में मनाया जाता है नलवाड़। जबकि यहाँ पे बिलासपुर नहीं दिया गया है, अदरवाइज जो है वो बिलासपुर का नलवाड़ जो है वो काफ़ी फेमस है। अगला प्रश्न है, history of Punjab hill states पुस्तक किसने लिखी थी? जे हचिनसन, विक्रम कायस्थ, रणजौर सिंह या फिर गरीब खान। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, जे हचिनसन ने लिखी थी ये history of Punjab hill states. अगला प्रश्न है, शूलिनी जैव तकनीकी एवं प्रबंधन विज्ञान विश्वविद्यालय हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? पालमपुर, सोलन, शिमला या फिर बड़ा साहिब। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, सोलन में स्थित है ये Shoolini university of biotechnology and management sciences.
अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक रिजु भाराश्रित बाँध कौन सा है? Which is the highest straight gravity dam in the world? Pandoh, Pong, Bhakra या फिर चमेरा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, भाखड़ा बाँध है ये स्ट्रेट ग्रेविटी डैम। अगला प्रश्न है, किसे छोटी काशी के नाम से जाना जाता है? भरमौर, मंडी, रिवालसर या फिर मणिकर्ण। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, छोटी काशी के नाम से जाना जाता है मंडी को। अगला प्रश्न है, सिरमौर रियासत की स्थापना किसने की? ब्रह्मपाल, मेरुवर्मन, वीरसेन या फिर रसालू। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, रसालू ने की थी सिरमौर रियासत की स्थापना। अगला प्रश्न है, लॉर्ड मेयो ने किस वर्ष शिमला की यात्रा की थी? काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। 1835, 1846, उनसठ या फिर 1871। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, 1871 में आए थे लॉर्ड मेयो। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन तुगलक ने किस वर्ष में कांगड़ा दुर्ग पर कब्जा किया? 1325, 1337, 45 या फिर सतावन। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, 1337 में मोहम्मद बिन तुगलक ने किस वर्ष कांगड़ा दुर्ग पर कब्जा किया था? 1337 में। अगला जो प्रश्न रहेगा, यमुना नदी का वैदिक नाम है कालिंदी, पुरुषाणी, अर्जिक्या या फिर असिकनी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, कालिंदी। अगला प्रश्न है, उन्नीस में हिमाचल प्रदेश की किस रियासत ने प्रारंभ में भारतीय संघ में शामिल होने से इनकार किया था? बुशहर, सिरमौर, सुकेत या फिर बिलासपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, बिलासपुर की कौन सी रियासत थी वो? कहलूर रियासत। अगला प्रश्न है, किस अंग्रेज अधिकारी ने वह स्थान खोजा जहां बाद में हिल स्टेट के रूप में शिमला का निर्माण हुआ? Major Kennedy, Lord Minto, Lord Mayo या फिर लॉर्ड कर्जन। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, लॉर्ड कैनेडी थे वो। अगला प्रश्न है, रावी नदी का वैदिक नाम है पुरुषाणी, विपाशा, शतुद्री या फिर कालिंदी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, पुरुषाणी है रावी नदी का वैदिक नाम और संस्कृत नाम क्या है? इरावती। अगला प्रश्न है, कुनिहार घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सोलन, कांगड़ा, चंबा या फिर ऊना। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सोलन। अगला प्रश्न है, कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर का नामकरण किस व्यक्ति के नाम पर किया गया है? Doctor Y S Parmar, Netaji Subhash Chandra Bose, doctor Rajendra Prasad या फिर चौधरी सरवन कुमार। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, चौधरी सरवन कुमार के नाम पर किया गया है। अगला प्रश्न है, रॉरिच आर्ट गैलरी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? नग्गर, अंद्रेटा, भरमौर या फिर सुजानपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, नग्गर में स्थित है रॉरिच आर्ट गैलरी। अगला प्रश्न है, जर्रार पुक्की शादी हिमाचल प्रदेश के किस जिले की जनजाति में प्रचलित है? कांगड़ा, चंबा या फिर दोनों, ए और बी या फिर किन्नौर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, ए और बी दोनों।
अगला प्रश्न है, किस वायसरॉय ने नालदेहरा के नाम पर अपनी पुत्री का नाम रखा था? Lord Amherst, Lord Lord Lytton, Lord Ripon या फिर लॉर्ड कर्जन। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, लॉर्ड कर्जन। अगला प्रश्न है, कौन से संत हिमाचल प्रदेश के मंडी जिला के रिवालसर से संबंधित हैं? लोमस, व्यास, भारद्वाज या फिर पराशर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, ऋषि लोमस थे रिवालसर से संबंधित। अगला प्रश्न है, मिंडल देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? काजा, केलोंग, देवी कोठी या फिर उदयपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, देवी कोठी। अगला क्वेश्चन है, डल मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? धर्मशाला, सरकाघाट, कंडाघाट या फिर राजगढ़। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, धर्मशाला में मनाया जाता है ये डल मेला। अगला अगला प्रश्न है, रास नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में प्रचलित है? सिरमौर, सोलन, शिमला या फिर किन्नौर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सिरमौर में प्रचलित है ये रास नृत्य। अगला प्रश्न है, एचआरटीसी किस वर्ष अस्तित्व में आया? उन्नीस सौ इकहत्तर, चौहत्तर, पचहत्तर या फिर नब्बे। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, उन्नीस सौ चौहत्तर में। अगला प्रश्न है, सिंबलवाड़ा राष्ट्रीय उद्यान हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सिरमौर, कुल्लू, लाहौल स्पीति या फिर मंडी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सिरमौर में स्थित है ये सिंबलवाड़ा नेशनल पार्क। अगला प्रश्न है, एचपी एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? Justice T V R Tatachari, justice H R Thakur, justice M H Beg या फिर जस्टिस जे एन बनर्जी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, जस्टिस एच एच एस ठाकुर। अगला प्रश्न है, कुनिहार राज राशि राजशाही के संस्थापक थे अजय देव, बंसल पॉल, अभोज देव या फिर वीरचंद। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, अभोज देव थे। कुनिहार राज राजशाही के संस्थापक कौन थे? अभोज देव। अगला प्रश्न है, मंडी राज्य की राशि राज्य की शाखा थी। मंडी राज्य किस राशि राज्य की शाखा थी? बुशहर, सिरमौर, हिंदौर या फिर सुकेत। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, सुकेत, सुकेत से थी। अगला प्रश्न है, किस घाटी को बसपा घाटी के नाम से जाना जाता है? बल, चुहार, सांगला या फिर चौंतड़ा। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, सांगला।
सांगला घाटी को जो है वो बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, इंद्रहार दर्रा कांगड़ा ज़िले के को हिमाचल प्रदेश के किस स्थान से जोड़ता है? इंद्रहार दर्रा, ऊना, मंडी, भरमौर या फिर कुल्लू। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। इंद्रहार दर्रा जो है वो कांगड़ा को किससे जोड़ता है? भरमौर से। अगला प्रश्न है, उमा कुमारी ने किस वर्ष परशुराम पुरस्कार जीता? उन्नीस सौ सतासी, इक्यानवे, सतानवे या फिर 2012। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा, उन्नीस सौ सतानवे। अगला प्रश्न है, चंबा के सुदूर क्षेत्रों में चिपको आंदोलन के सफलतापूर्वक क्रियान्वयन के लिए हिमाचल प्रदेश का कौन सा व्यक्तित्व सुप्रसिद्ध है? किंकरी देवी, कुलभूषण उपमन्यु, चतर सिंह या फिर हरिचंद। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, कुलभूषण उपमन्यु। अगला प्रश्न है, गायत्री मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? रामपुर, सुजानपुर, कंडाघाट या फिर रेणुका। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, रेणुका में स्थित है ये गायत्री मंदिर। अगला प्रश्न है, भैंस मेला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मनाया जाता है? कुफरी, अर्की, हलोग या फिर करसोग। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो option B correct, A correct रहेगा, कुफरी में मनाया जाता है ये भैंस मेला। अगला प्रश्न है, खरैत हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? मंडी, कुल्लू, सोलन या फिर ऊना। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, कुल्लू का लोक नृत्य है ये खरैत। अगला प्रश्न है, रॉरिच आर्ट गैलरी हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? अंद्रेटा, नीरत, निदर या फिर नगर। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, नगर में स्थित है ये रॉरिच आर्ट गैलरी। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के धौला स्थित जल विद्युत परियोजना की क्रियान्वयन संस्था कौन सी है? S J V N L, N T P C, N H P C या फिर H P P C L. इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, S J B N L, Satluj Jal Vidyut Nigam limited. अगला प्रश्न है, सरकारी भेड़ प्रजनन केंद्र हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ज्योरी, सरोल, ताल या फिर ये सभी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, इन सभी में है। गवट शीप ब्रीडिंग फार्म ज्योरी में भी है, सरोल में भी है और ताल में भी है। अगला प्रश्न है, कुनिहार प्रजामंडल किस वर्ष संगठित हुआ था? उन्नीस सौ उनतालीस, बयालीस, पैंतालीस या फिर सैंतालीस। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, उन्नीस सौ उनतालीस। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध मंडी षड्यंत्र किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ चौदह पंद्रह, उन्नीस सौ बीस इक्कीस, उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस या फिर उन्नीस सौ बयालीस तरतालीस। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, उन्नीस सौ चौदह पंद्रह में हुआ था मंडी षड्यंत्र। अगला प्रश्न है, रामगढ़ किला हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर है? परागपुर, नूरपुर, राजगढ़ या फिर नालागढ़। इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, नालागढ़ में स्थित है ये रामगढ़ किला।
अगला प्रश्न है, वह प्रथम मुगल शासक कौन सा था जिसने कांगड़ा को जीतने की योजना बनाई थी? अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर औरंगज़ेब? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। कौन सा था वो? अकबर। अगला प्रश्न है, चंद्रताल झील हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? शिमला, किन्नौर, लाहौल स्पीति या फिर चंबा? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। लाहौल स्पीति में स्थित है ये चंद्रताल झील। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश की सबसे पूर्वी नदी कौन सी है? सतलुज, ब्यास, रावी या फिर यमुना? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, यमुना है वो। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले का सबसे कम जनसंख्या घनत्व है? किन्नौर, बिलासपुर, हमीरपुर या फिर लाहौल स्पीति? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, लाहौल स्पीति। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में उद्यान एवं वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? नौनी, पालमपुर, बाकना घाट या फिर बाड़ू साहिब? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, नौनी में स्थित है ये। हॉर्टिकल्चर एंड फॉरेस्ट्री कहाँ पे स्थित है यूनिवर्सिटी? नौनी में। अगला प्रश्न है, पंजाब उच्च न्यायालय इसे चंडीगढ़ स्थानांतरित करने से पूर्व शिमला में किस स्थान पर स्थित था? पीटरहॉफ, समर हिल, कुफरी या फिर मशोबरा? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, पीटरहॉफ में स्थित था। अगला प्रश्न है, रघुनाथ जी की प्रतिमा किस वर्ष अयोध्या से कुल्लू लाई गई थी? सोलह सौ इक्यावन, सतारह सौ इक्यावन, अठारह सौ इक्यावन या फिर उन्नीस सौ इक्यावन? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सोलह सौ इक्यावन। अगला प्रश्न है, अठारह उन्नीस सौ छियासी में हिंदी साहित्य के लिए प्रथम चंद्रधर शर्मा ग्लोरी अवार्ड किसे दिया गया था? श्री केशव, शांता कुमार, देवराज शर्मा या फिर यशपाल? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, श्री केशव को दिया गया था। अगला प्रश्न है, किस जिले में वर्ष उन्नीस सौ छियासी में हिमाचल का प्रथम music studio sound of mountain स्थापित किया गया? कांगड़ा, मंडी, शिमला या फिर हमीरपुर? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, मंडी में स्थापित किया गया था इसको, साउंड ऑफ माउंटेन। अगला प्रश्न है, नलवाड़ी मेला एक प्रसिद्ध व्यापारिक मेला है, कहाँ का है? सिरमौर का, शिमला का, सोलन का या फिर बिलासपुर का? इसका जो सही ऑप्शन रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा, बिलासपुर का प्रसिद्ध मेला है ये नलवाड़ी। अगला प्रश्न है, डूंगरी देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? मंडी, मनाली, रामपुर या फिर सुजानपुर? इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा, मनाली में स्थित है ये डूंगरी देवी मंदिर।
अगला प्रश्न है, रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? किन्नौर, मंडी, कुल्लू या फिर लाहौल स्पीति। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। लाहौल लाहौल स्पीति में स्थित है ये रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला सर्वाधिक आम का उत्पादक है? ऊना, चंबा, कांगड़ा या फिर हमीरपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। कांगड़ा है सबसे ज़्यादा आम का उत्पादक। और सेब का सबसे सबसे ज़्यादा उत्पादक राज्य कौन, जिला कौन सा है वो कमेंट में आप बता सकते हैं। अगला प्रश्न है, चूड़धार वन्यजीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सिरमौर, शिमला, सोलन या फिर बिलासपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। सिरमौर में स्थित है ये चूड़धार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे स्थित है? सिरमौर में। अगला प्रश्न है, बजीरी रूपी हिमाचल प्रदेश के किस जिले का किस जिले का हिस्सा है? किन्नौर, लाहौल स्पीति, कुल्लू या फिर मंडी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन सी करेक्ट रहेगा। कुल्लू का हिस्सा है ये बजीरी रूपी। अगला प्रश्न है, उन्नीस में हिमाचल प्रदेश की किस रियासत ने प्रारंभ में भारतीय संघ में शामिल होने से इनकार किया था? बुशहर, सिरमौर, सुकेत या फिर बिलासपुर। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। बिलासपुर की कौन सी रियासत थी वो? कहलूर रियासत। अगला प्रश्न है, किस अंग्रेज अधिकारी ने वह स्थान खोजा जहां बाद में हिल स्टेट के रूप में शिमला का निर्माण हुआ? Major Kennedy, Lord Minto, Lord Mayo या फिर लॉर्ड कर्जन। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा। लॉर्ड कैनेडी थे वो। अगला प्रश्न है, रावी नदी का वैदिक नाम है पुरुषाणी, विपाशा, शतुद्री या फिर कालिंदी। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, पुरुषाणी है रावी नदी का वैदिक नाम और संस्कृत नाम क्या है? इरावती। अगला प्रश्न है, कुनिहार घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? सोलन, कांगड़ा, चंबा या फिर ऊना। इसका जो सही आंसर रहेगा वो ऑप्शन ए करेक्ट रहेगा, सोलन।